दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की अथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना, अगर आप लोग पच्चीस हजार से ज़्यादा पदों पर निकली SSC Constable GD की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन की ये प्रैक्टिस शीट ले सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इस पुस्तक में दो सॉल्व पेपर भी हैं और अट्ठाईस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न हैं। जिस तरीके से एसएससी की परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं उसी के हिसाब से ये पैटर्न पर तैयार की गई है। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तक तक देखने को मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो आप लोग ऑनलाइन भी इस पुस्तक को मंगवा सकते हैं। SSC Constable GD की केवल प्रैक्टिस सेट ही नहीं, संपूर्ण गाइड भी आती है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, इस ये संपूर्ण गाइड है और यहाँ पर ये प्रैक्टिस सेट है जिसमें बीस से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट हैं और आठ सॉल्व पेपर हैं और बत्तीस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न हैं। तो कोई भी किताब जो है आप लोग ले सकते हैं या दोनों पुस्तकें आप लोग मंगवा सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सूचना है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो परीक्षा है पीईटी, उसके बाद में केवल जो विज्ञापन निकला था उसमें दो तीन भर्तियों के बारे में केवल जानकारी दी गई थी। या दो भर्तियां थी चिकित्सा विभाग की और दो भर्तियां एक सामान्य थी। एक तो जूनियर असिस्टेंट और समकक्ष पद के बारे में जानकारी दी गई थी और एक थी लेखपाल भर्ती। उसके बाद में विद्यार्थियों को लग रहा था कि सर अभी तो ये तो बहुत बड़ा धोखा हो गया और बहुत सारी भर्तियों के बारे में जो जानकारियाँ मिल रही थी वो भर्तियाँ नहीं आएंगी। तो मैं आपको फिर से बता दूँ, जैसे कि मैंने पहले भी आप लोगों से बताया था कि इकट्ठा तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पच्चीस हज़ार की भर्ती नहीं आएगी, भर्तियां टुकड़ों में आएंगी, अलग अलग आएंगी। वो बात एक अलग है कि दो दो सौ वैकेंसी आए, पंद्रह पंद्रह सौ वैकेंसियाँ, ज़्यादा वैकेंसियाँ ना आए, जैसे कि सरकार हमेशा से करती है। लेकिन जानकारी ये मिली है कि मुख्यमंत्री ने जो आदेश दिया कि पंचायत विभाग के जितने भी पद हैं सभी पदों को जल्द से जल्द भरा जाए और इसी क्रम में पंचायत सहायकों की भर्ती हो रही है। और ये भी जानकारी मिल रही है कि पंचायत सहायकों की भर्ती के बाद में जैसे ही पीईटी हो जाएगी और लेखपाल की भर्ती हो जाएगी वह और vdo का जो एग्जाम हो जाएगा, vdo 2018 री एग्जाम, उसके बाद में ही इसी साल लास्ट में आपको vdo की नई भर्ती लगभग 2000 पदों पर देखने को मिलेगी, क्योंकि vdo के लगभग 5000 से ज़्यादा पद रिक्त हैं। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रदेश में सोलह हजार चार सौ इक्कीस ग्राम पंचायत अधिकारी और ग्राम विकास अधिकारी के पद सृजित हैं, ठीक है, और जिसमें से इस समय कार्यरत हैं ग्यारह हजार, तो लगभग पाँच हजार चार सौ पद जो है वो रिक्त हैं। लगभग साढ़े पाँच हजार जो पद हैं वो vdo और वीपीओ विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, और ये ग्राम विकास अधिकारी, तो ग्राम पंचायत अधिकारी, ये जो दो पद हैं वो लगभग चौवन सौ रिक्त हैं। इनमें से अठारह सौ की भर्ती होने वाली है। तो जिसका री एग्जाम होगा या हाई कोर्ट के अधीन है फिलहाल, वो जो भी निर्णय आएगा, तो अठारह सौ की जो भर्ती वो पहले ही निकल चुकी है। अगर अठारह सौ और हटा देते हैं तो बचता है लगभग छत्तीस सौ।
छत्तीस सौ में जानकारी मिल रही है कि जो आधे पद हैं छत्तीस सौ वो प्रमोशन से भरे जाएंगे और लगभग अठारह सौ से दो हज़ार के आसपास जो जो पद हैं वो उसकी एक नई भर्ती आपको देखने को मिलेगी। चूँकि vdo की भर्ती में आ, कुछ जो आ, आधे लगभग जो पद हैं वो प्रमोशन से भी भरे जाते हैं। चूँकि पीईटी की जो वैलिडिटी होती है वो जब जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन से उसकी वैलिडिटी एक साल की के लिए रखी गई है। और अभी जितने पदों का जो अधियाचन है वो आ चुका है, जिसमें कोई त्रुटि नहीं है, केवल उनके बारे में परीक्षा कैलेंडर में जानकारी दी गई है कि लेखपाल, junior assistant, lab technician, x ray technician और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, इतने पदों के बारे में जानकारी दी गई है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे जो पद हैं अभी आपको आगे भी देखने को मिलेंगे। ये मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं ताकि आप लोग इसमें कोई लापरवाही ना करें और UPSSSC PET की जो तैयारी है वो मन लगा करके करें। इसके बाद में एक अतिरिक्त जानकारी मिली है कि पीसीएस 2021 में जो पदों की संख्या है वो लगभग साढ़े पाँच सौ बढ़ चुकी है। साढ़े पाँच सौ पदों पर यह भर्ती हो रही है। अगली जो सूचना है वो है TGT PGT 2021, ये डॉक्यूमेंट्स अनिवार्य। TGT PGT में विद्यार्थी विरोध कर रहे हैं, चूंकि जानकारी ये मिल रही है कि आधार कार्ड को अनिवार्य किया गया। परीक्षा में विद्यार्थियों को कहना है कि आधार कार्ड के अलावा भी विकल्प रखना चाहिए कि कम से कम ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड या इस तरीके का कोई भी एक आईडी प्रूफ अतिरिक्त रूप से होनी चाहिए। हो सकता है कि एक डॉक्यूमेंट किसी का खो गया हो, आधार कार्ड का सर्वर खराब है, इसमें जल्दी बन भी नहीं रहे आधार कार्ड। वहीं पर परीक्षा को लेकर अनियमितता की सूचनाएं भी आ रही हैं। ऐसा लग रहा है, ऐसी जानकारियां मिल रही हैं कि जो तदस्थ शिक्षक हैं वो अपने अपने जिलों में सेटिंग कर रहे हैं। और जो अभी हाल ही में हाईकोर्ट ने आदेश दिया दिया है और उस आदेश का हवाला देते हुए युवा मंच ने आज पत्र लिखा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को, उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री को, शिक्षा महानिदेशक को और चयन बोर्ड के अध्यक्ष को। ये देखिए, ये पत्र भेजा गया है सहायक उप सचिव उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज, माननीय उच्च न्यायालय द्वारा याचिका संख्या सर्विस सिंगल नंबर, ये नंबर लिखा हुआ, ये वही याचिका है जो विद्यार्थियों ने डाली थी कि जो परीक्षा है वो मंडल स्तर पर करवाई जाए और वो जिला स्तर पर ना हो। दस आपसे जब बात हुई तो उनका ऐसा क्यों कहा जा रहा, तो उन्होंने विद्यार्थियों ने बताया कि सर धांधली की आशंका है, तो कोर्ट को चयन बोर्ड ने आश्वस्त किया कि धांधली नहीं हो पाएगी और हाईकोर्ट ने भी निर्देश दिए थे कि सीसीटीवी इत्यादि की जो है व्यवस्था की जाए। उसी को हवाला देते हुए ये विद्यार्थियों ने युवा मंच के ये पूरी एक एक पत्र है जो भेजा है, चयन बोर्ड को भेजा कि जो भर्ती होने वाली है उसमें जो हाईकोर्ट ने आदेश दिया है उसका कड़ाई से पालन करते हुए अनुपालन कराते हुए परीक्षा में होने वाली किसी भी प्रकार की गड़बड़ी को रोकना सुनिश्चित करें। इसके पश्चात भी यदि प्रदेश में किसी भी परीक्षा केंद्र से किसी भी प्रकार की गड़बड़ी की शिकायत पाई जाती है तो इसका संपूर्ण उत्तरदायित्व तो सभी प्रतिवादियों का माना जाएगा। और यही पूरी याचिका का जो ऑर्डर है वो विद्यार्थियों ने लगाया हुआ है। अब बात कर लेते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। आर पार की लड़ाई में विद्यार्थी अब आ गए हैं और कल रात से ही विद्यार्थी SCERT में जुट गए थे, प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये विद्यार्थियों की लखनऊ से तस्वीरें हैं।
तो वो निशातगंज पहुंच सकता है। इस समय इलाहाबाद में भी दो दिन से बारिश हो रही थी, उस बारिश में हम सबने विभिन्न डेलीगेसियों में जाकर के सलोरी, अल्लाहपुर, राजापुर जगह जा करके बच्चों से मीटिंग किया। वहां से फिर भीगते हुए हम लखनऊ की धरती पे पहुंचे। यहाँ पर सभी साथियों को इतनी रात में बिना सोए हुए जागते हुए हम सब सबको एडजस्ट कर रहे हैं और इस समय पूरे उत्साह के साथ एससीईआरटी रण क्षेत्र पर खड़े होकर आप सबके बीच में दहाड़ रहे हैं पूरे पुनः जोश के साथ। तो आप सब अपने घर से क्यों नहीं निकल सकते हैं? ये लड़ाई हम सबकी नहीं है, ये लड़ाई रजत सिंह की नहीं है, ये लड़ाई राम याज्ञिक की नहीं है, ये लड़ाई अश्विनी जी
तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं लखनऊ और आसपास के जितने भी विद्यार्थी हों वो सब विद्यार्थी तत्काल तुरंत वहाँ पर पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा संख्या में पहुँचे। नहीं तो पिछली बार देखा था आप लोगों ने विद्यार्थियों की संख्या कम थी और किस तरीके से पुलिस वाले विद्यार्थियों को गाली दे रहे थे और घसीट रहे थे। और इसलिए अगर आपकी संख्या ज़्यादा होगी तो मीडिया भी आपको ज़्यादा कवर करेगी और जो ये बातें हैं वो मुख्यमंत्री के संज्ञान में पहुंचेंगी। हालांकि संज्ञान में पिछली बार भी, भी पहुंची थी जब मुख्यमंत्री ने कहा था कि विद्यार्थियों को तुरंत बताया जाए कितने पदों पर भर्तियां की हैं, कौन-कौन सी हम भर्तियां करने वाले हैं। तो बयान दिया था शिक्षा मंत्री ने और अधिकारियों ने, लेकिन कोई भी बयान जो वो संतोषजनक नहीं था।
तक घर से नहीं निकले हैं, आखिरी मौका है, अभी के अभी बैग पैक करें, तुरंत ट्रेन या बस पकड़ के निकल आए, नहीं तो फिर अपने भविष्य के लिए लड़ते रह जाएंगे जिंदगी भर, जान लीजिए बेरोजगार रह जाएंगे अगर अधिक से अधिक साथी।
अपने भविष्य के लिए लड़ते रह जाएंगे ज़िंदगी भर। अक्षरशः ये बात बिल्कुल सही है कि अगर ये भर्ती अभी नहीं आई तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी समस्या होने वाली है। बहुत सारे बदलाव और जो भर्तियां हैं वो कम से कम चार साल लटक जाएगी। प्राथमिक शिक्षक भर्ती वैसे भी बहुत जल्दी जल्दी नहीं आती है, ये बात नोट कर लीजिए आप लोग।
आइए, अभी जो नहीं निकले वो भी साथी साथी निकल दें घर से तो ज़्यादा अच्छा होगा। धन्यवाद।
और ये लड़ाई
और इस बार के इस आंदोलन, ये जो हो रहा शिक्षक भर्ती का, बहुत बड़े-बड़े संगठनों ने, बहुत सारे आ, लोगों ने समर्थन भी किया। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, दो अगस्त के शिक्षक भर्ती आंदोलन को युवा मंच ने दिया समर्थन। संतानवे हजार प्राथमिक शिक्षक भर्ती के मुद्दे पर एससीईआरटी लखनऊ में दो अगस्त के आंदोलन का युवा मंच ने समर्थन करते हुए डीएलएड, बीएड व बीटीसी के छात्रों को इसमें शरीक होने की अपील की है। रोजगार के मुद्दे पर नौ अगस्त इको गार्डन में होने वाले आंदोलन की तैयारी के सिलसिले में लखनऊ पहुंचे युवा मंच के संयोजक राजेश सचान ने कहा कि प्राथमिक विद्यालयों में योगी सरकार के कार्यकाल में बेशक एक लाख पच्चीस हजार शिक्षकों की नियुक्तियां हो गई हैं, लेकिन एक लाख सैंतीस हजार शिक्षकों के समायोजन रद्द होने से बर्खास्त होने और रिटायर्ड शिक्षकों की तादाद नियुक्ति शिक्षकों से काफी ज्यादा है। ऐसे में योगी सरकार के सत्तारूढ़ के वक्त प्राथमिक विद्यालयों में जो डेढ़ लाख से ज्यादा बैकलॉग था उसमें इजाफा ही हुआ है। वास्तव में प्राथमिक विद्यालयों में बैकलॉग को भरने के लिए दो हज़ार सोलह के बाद कोई भी नई भर्ती नहीं आई है। कल परीक्षा थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की, पिछले रविवार को भी परीक्षा थी, इस रविवार को भी परीक्षा हुई है। लिखा है अड़तीस हजार उनतालीस अभ्यर्थियों ने दी परीक्षा और यह परीक्षा पहली बार अलग हुई है। पहले पीसीएस के साथ में ये परीक्षा हुआ करती थी। लिखा है सम्मिलित राज्य कृषि सेवा के तहत 546 पदों पर भर्ती के तहत रविवार को पहली बार अलग से परीक्षा आयोजित की गई। प्रयागराज, गाजियाबाद और लखनऊ के एक केंद्रों में सुबह 11 से लेकर के दोपहर एक बजे की पाली में हुई प्रारंभिक परीक्षा में लगभग पचपन फीसदी अभ्यर्थियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। परीक्षार्थियों ने बताया कि जो पेपर था वो संतुलित था। रीजनिंग और मैथ के सवाल लोअर पीसीएस स्तर के थे, ज़्यादातर सवाल कृषि विषय से जुड़े थे, सो अभ्यर्थियों को पेपर हल करने में ज़्यादा मशक्कत नहीं हुई। यहाँ यहाँ पर कुछ प्रश्न भी बताए गए हैं जो कल की परीक्षा में पूछे गए थे। जैसे पूछा गया गया था कि वर्ष 2021 में क्रिकेटर सुरेश रैना की आत्मकथा किस नाम से प्रकाशित की गई है। थोड़ा देख लीजिए आप लोग कि लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में जो current affairs है वो किस तरीके का आता है। लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? उत्तर प्रदेश के किस जिला की सीमा उत्तराखंड, हरियाणा व हिमाचल प्रदेश के साथ में मिलती है? एक जिला एक उत्पाद योजना के अंतर्गत लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए उत्तर प्रदेश में किस जिले को चुना गया है? गायों और भैंसों में दुग्ध ज्वर रोग होने का कारण क्या है? उत्तर प्रदेश में कृषि के महत्वपूर्ण सूक्ष्म जीवों का राष्ट्रीय ब्यूरो कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के किस जनपद में मॉडर्न कोच फैक्ट्री स्थापित है? तो आपको यहाँ से पैटर्न समझ में कुछ आ गया होगा। अब महत्वपूर्ण सूचना है सीटेट की, लिखा है ऑनलाइन मोड में होगा सीटेट। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 ऑनलाइन मोड में आयोजित की जाएगी। इसके लिए केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने परीक्षा के पैटर्न में बदलाव कर दिया है। परीक्षा का आयोजन दिसंबर या जनवरी 2022 के दौरान किया जाएगा। सीबीएसई के मुताबिक शिक्षण पेशे में अभ्यर्थियों की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए परीक्षा के पैटर्न में बदलाव किया जा रहा है। सीबीएसई का कहना है कि इससे एक और कागज की बर्बादी भी कम होगी और साथ ही ऑनलाइन मोड में परीक्षा आयोजित करने से शिक्षकों को कंप्यूटर सीखने व इसकी पढ़ाई करने की प्रेरणा भी मिल सकेगी। और इसके साथ ही सीबीएसई ने परीक्षा पैटर्न में पाठ्यक्रम में बदलाव किया है। परीक्षा पैटर्न के पाठ्यक्रम में भी बदलाव किया, यह सबसे बड़ी बात है। और इस कड़ी में तथ्यात्मक ज्ञान की जगह पर समस्या और समाधान, रीजनिंग, क्रिटिकल थिंकिंग, एप्लीकेशन की समझ को जोड़ा गया है। तो अब जो है प्रश्नों का जो प्रारूप है वो पूरा का पूरा जो है बदल जाएगा। और लिखा है कि इसके लिए सीबीएसई के अधिसूचना के अनुसार सैंपल ब्लूप्रिंट भेजा जाएगा, मॉडल पेपर, और प्रश्नों के साथ में सीबीएसई असेसमेंट फ्रेमवर्क भी जारी करेगा। इससे अभ्यर्थी सीटेट की परीक्षा की तैयारी कर सकेंगे। और इन्हीं बदलावों की वजह से सीटेट का जो नोटिफिकेशन है उसमें फिलहाल आने में देरी हो सकती है। अभी ये बताना बहुत मुश्किल है कि सीटेट का जो नोटिफिकेशन है वो कब जारी हो। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय बिजनौर से पदों में भर्ती निकली हुई है। और लिखा पूर्णकालिक भी भर्ती है, अंशकालिक भी शिक्षिका की भर्ती है, लेखाकार, सहायक रसोइया, चौकीदार, चपरासी इत्यादि की भी भर्ती है। पदों की संख्या अंठावन है। अधिकतम जो आयु सीमा है वो पैंतालीस वर्ष होती है। एक अप्रैल 2021 से आवेदन लिए जाएंगे। इस वेबसाइट पर जाकर के आपको सब कुछ मिल जाएगा, Bijnor dot N I C dot in. यहाँ पर योग्यता के बारे में भी जानकारी दी गई है कि शिक्षिका के पद के लिए बीएड होना चाहिए, स्नातक होना चाहिए और एल टी ई उसके समक्ष बीएड के समक्ष जो होता है एलटी की डिग्री अगर है तो वो भी चल जाएगा और टीटी होना चाहिए। लास्ट डेट यहाँ पर सात अगस्त बताई गई है। कानपुर से भी भर्ती निकली है। स्वास्थ्य क्षेत्र में लिखा भर्ती और जिला स्वास्थ्य समिति कानपुर नगर से कंसल्टेंट स्त्री रोग विशेषज्ञ, निश्चेतक महिला चिकित्सा अधिकारी, चिकित्सा अधिकारी बाल रोग विशेषज्ञ के 40 पद हैं। अधिकतम एज देख लीजिए पैंसठ से सत्तर है और ये वेबसाइट है Kanpur dot N I C dot in. इस वेबसाइट पर जाकर के आप लोग आवेदन कर सकते हैं और ये स्पेशल पद, इसके लिए स्पेशल योग्यता भी मांगी गई है। विद्यार्थियों से संबंधित एक और है चौंकाने वाली खबर। खबर थोड़ा सा हट करके है लेकिन महत्वपूर्ण है। एक डाटा पेश किया गया सरकार की तरफ से। एनसीआरबी ने आंकड़े पेश किए हैं कि 2017 से 19 तक चौबीस हजार से अधिक बच्चों ने खुदकुशी की है, जिसमें से यहाँ पर लिखा कि तेरह हजार तीन सौ पच्चीस लड़कियों की मौत हुई है और इनकी एज चौदह से अठारह है, जिनमें से चार हजार छात्र ऐसे थे जो परीक्षा में फेल होने की वजह से आत्महत्या किया था और उसके बाद में ज्यादातर जो लोग थे वो प्रेम प्रसंग और आत्म प्रेम प्रसंग और भी विवाह, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है प्रेम प्रसंग और विवाह की वजह से जिन्होंने आत्महत्या की थी। अगली सूचना कोरोना की है। वायरस की प्रजनन दर बढ़ रही है, तीसरी लहर पक्की, कब और कैसे पता नहीं है। लिखा है कि एम्स निदेशक ने अलर्ट जारी किया है और लिखा सी एस I R के वैज्ञानिकों ने जारी कर दी चेतावनी। देश में एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमण की गति बढ़ चुकी है और देश में लगातार पांचवें दिन कोरोना के चालीस हजार से अधिक मामले सामने आए। बहुत सारे राज्य जिन्होंने अपनी जो परीक्षाएं वो स्थगित कर दी हैं। उत्तर प्रदेश में भी अगर संक्रमण बढ़ता है तो बहुत सारी जो परीक्षाएं वो आने वाली वो भी प्रभावित हो सकती हैं। लिखा है कि नीचे एम्स नई दिल्ली के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा कि देश में वायरस की प्रजनन दर बढ़ रही है, जो चिंता का विषय है। वहीं सीएसआईआर के महानिदेशक डॉक्टर शेखर सी पांडे ने कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर जरूर आएगी, वो कैसे और कब हमला करेगी ये कहना मुश्किल होगा। डॉक्टर गुलेरिया ने बताया कि पहले वायरस की आर वैल्यू पॉइंट नाइन नाइन थी, जो बढ़कर अब एक हो गई है। वायरस के प्रजनन दर में बढ़ोतरी को लेकर के सतर्क होने की जरूरत है। आर वैल्यू में बढ़ोतरी का मतलब कि संक्रमित व्यक्ति से संक्रमण फैलने की जो गति वो बढ़ चुकी। ये देखिए यहाँ पर लिखा है कि देश में लगभग 100 जिलों में संवेदन संवेदनशील कहा गया 100 जिलों को, और 46 जिलों में संक्रमण की जो दर है वो तो 10 फीसदी से भी ज़्यादा हो चुकी है। चौवन में संक्रमण दर 5 से 10 फीसदी के बीच है। यहाँ पर नीचे लिखा है कि डेल्टा प्लस सबसे बड़ी चिंता का विषय है। डॉक्टर पांडे बताते हैं कि डेल्टा वेरिएंट से भारत पहले ही जूझ चुका है और डेल्टा प्लस भी चिंता का विषय है, सतर्क रहना होगा। केरल में महामारी की रफ्तार सबसे तेज है। देश में मिले जुले मरीजों में से आधे केरल में मिल रहे हैं। संक्रमण की चाल देखने से पता चल रहा है केरल के बाद वायरस महाराष्ट्र पहुंचता है और उसके बाद में देश के अन्य हिस्सों में तबाही मचाना शुरू करता है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।